हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, आज के दिन दो इंपॉर्टेंट वीडियो आ चुके हैं इन्फोसिस के Q1 के नंबर्स एंड ZOMATO के IPO से रिलेटेड बहुत सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक होते हुए देखने को मिले। तो इन दोनों वीडियो को अगर आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली है दोस्तों कुछ केस की। यस, कोर्ट केसेस हम लोग देखते हैं तो दो केसेस के बारे में हम लोगों को यहाँ पे देखना है। एक केस है जो कि ITC से रिलेटेड जो न्यूज़ सामने आ रहा है उससे रिलेटेड हम लोग को यहाँ पे देखना है, 100 सीआर से रिलेटेड। एंड दूसरी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो कि अभी अभी पॉपुलर यहाँ पे होते हुए देखने को मिला था, जो सेबी से रिलेटेड, सेबी ने जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे, सेबी ने कहा था एक्सचेंजेस को कि इनकी जो प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट है उनकी जांच की जाए। आप सभी लोगों को पता होगा, कल के दिन का वीडियो आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा, अगर नहीं देखा तो मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि पहले जाके आप लोग वो वीडियो देख ले, कौन सा वाला। तो आप लोग देख सकते हैं, देखिए कल के ही दिन का लगभग 90,000 से ज़्यादा लोगों ने इस वीडियो को देखा है, राइट। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, सेबी ने जांच के आदेश दिए, इस वीडियो को देख लेना, इसका लिंक भी ऊपर आई बटन पे आप लोगों को मिल जाएगा। ये वीडियो देखोगे तो शायद से आप लोगों को अच्छा तरीके से इस वीडियो के कंटेंट यहाँ पे आप लोग मैच कर पाओगे। सो दोस्तों, यहाँ पे हम लोगों को थोड़ी सी कहानी में ट्विस्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप सब लोगों को पता है कभी भी कोई चीज़ इन्वेस्टिगेशन की बात आ जाती है, जांच की बात सामने आ जाती है, सो हर कोई अपने आप को डिफेंड करने का अधिकार हर किसी को यहाँ पे दिया हुआ है। एंड दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो LIC हाउसिंग फाइनेंस है या फिर अगर हम लोग बारबेक्यू नेशन की अगर हम लोग बात करें, राइट, ये जो दो कंपनीज है, राइट, प्रेफरेंशियल इशू से रिलेटेड जो पैसा जुटाने की बात यहाँ पे वो कर रहे थे, तो यहाँ पे ऐसा ही एक सेम केस भी हम लोग को इसके पहले यहाँ पे देखने को मिला था। किससे रिलेटेड? PNB हाउसिंग फाइनेंस। आप सभी लोगों को पता होगा, पहले PNB हाउसिंग फाइनेंस में आदित्य पुरी ने स्टेक खरीदने से रिलेटेड न्यूज़ सामने आई थी, गजब की तेजी आई थी। देन गजब की इसमें गिरावट भी देखने को मिली थी, क्योंकि आप सब लोगों को पता है ये 4000 करोड़ फंड जुटाने की बात कर रहे थे। मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूँगा, ये देखिए पुराने न्यूज़ है, थोड़ा सा जून मंथ का न्यूज़ है, 4000 करोड़ उठाने की बात यहाँ पे कर रहे थे। एंड उसके बाद आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि रेगुलेटर सेबी यहाँ पे बीच में आई थी एंड उन्होंने कहा था ये मतलब इस 4000 करोड़ से रिलेटेड जो वोट देने वाले थे शेयर होल्डर, उसको हॉल्ट करने की कोशिश यहाँ पे की गई थी। सेम वही चीज़ कि यहाँ पे जो पैसा उठाने जा रहे हैं तो यहाँ पे जो प्राइस फिक्स की जाती है वो प्रॉपर यहाँ पे नहीं है, जो कि हम लोग को बाकी के केसेस में भी आप लोगों ने कल देखा होगा, बारबेक्यू में भी एंड LIC में भी हम लोग को यही चीज़ देखने को मिली कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन जो डॉक्यूमेंट रहता है, कंपनी जिस हिसाब से उन्होंने खुद रूल्स बनाए हैं उसके हिसाब से चलने चाहिए, उसके विपरीत जाके ये सारी चीज़ें यहाँ पे कर रहे हैं। पर दोस्तों यहाँ पे कहानी में एक ट्विस्ट आ गया है, ये जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है इन तीनों कंपनी का केस बिल्कुल सेम है, पर दोस्तों यहाँ पे अभी थोड़ा सा फ़र्क आ चुका है। मतलब LIC housing finance and Barbeque की अगर हम लोग बात करें, इनको एक बहुत बड़ा एडवांटेज यहाँ पे मिल रहा है, पर वो एडवांटेज यहाँ पे बार, अ, PNB हाउसिंग फाइनेंस को यहाँ पे नहीं मिलेगा। एंड वो एडवांटेज है चार शब्दों का। यस, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की अगर हम लोग बात करें, बहुत वो एक डॉक्यूमेंट रहता है, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे कानूनी तौर के ऊपर लिखी रह रहती है। सो वहाँ पे चार वर्डिंग्स ऐसे हैं जो कि पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मिसिंग है। यस, एंड वो मिसिंग होने के कारण यहाँ पे पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ये जो 4000 करोड़ उठाने जा रही है उसके लिए दिक्कतें इनको फेस करनी पड़ सकती है। बट उसी साइड में अगर हम लोग बात करें Barbeque Nation and LIC housing finance को यहाँ पे एक ज़बरदस्त एडवांटेज मिल सकता है। सो, ज़रूर जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि बहुत सारे लोग यही उत्सुक रहेंगे कि वो चार शब्द कौन से हैं। सो, दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि वो चार शब्द है subject to the rules. Yes, ये चार शब्द वापस कहना चाहूँगा, सब्जेक्ट टू द रूल्स, ये जो शब्द है चार शब्द, मतलब मैंने शॉर्ट फॉर्म में आप लोगों को बता दिया सब्जेक्ट टू द रूल्स, ये आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखे हुए किन के, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस के एंड उसी के साथ साथ बारबेक्यू नेशन के। और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा इस चार शब्द को पकड़कर ये जो इनके ऊपर मतलब ये जांच के आदेश लगा दिए तो ऑब्वियसली ये डिफेंड करेंगे, तो ये चार शब्द के प्रति मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये यहाँ पे ये मामला जीत जाएंगे। मतलब इन्होंने जो यहाँ पे कहा था ना कि वैल्यूएशन की वैल-, जो वैल्यूअर रहता है उसकी वैल्यूएशन रिपोर्ट उन्होंने यहाँ पे कोई ऐसी रिपोर्ट्स नहीं लाई एंड खुद के ही दम के हिसाब से उन्होंने प्राइसिंग यहाँ पे सेट कर ली, जो कि गलत बात है, क्योंकि आर्टिकल में लिखा था कि वैल्यूएशन की वैल्यूअर, वैल्यूअर की वैल्यूएशन रिपोर्ट तो यहाँ पे चाहिए, प्रोस्पेक्टस में तो थी नहीं। सो यहाँ पे सब्जेक्ट टू द रूल्स इस शब्द के कारण हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे LIC housing finance and Barbeque यहाँ पे बच सकता है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जब भी केस लड़ा जाता है तो यहाँ पे आर्टिकल जो रहता है यहाँ पे उसके पहले भी ये जो रूल्स रहते हैं उसको प्लेस किया जाएगा एंड ये यहाँ पे शब्द अवेलेबल है, ये चार शब्द, इसके कारण हम लोग कह सकते हैं ये केस यहाँ पे जीत सकते हैं। केस मतलब ये जो हॉल्ट लगाया गया है, सेबी ने एक्सचेंज इसको कहा है कि यहाँ पे कि इन चीज़ों को रोक दिया देना चाहिए कि आप लोगों ने ऐसा यहाँ पे क्यों किया, तो ये जवाब देते वक्त इस चीज़ का रेफरेंस यहाँ पे दे सकते हैं। एंड यही न्यूज़ आज देखने को मिली, इसके चलते आप देख सकते हो बारबेक्यू में भी हम लोग को सवा परसेंट की तेज़ी देखने को मिली and L I C housing finance में भी दो परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। पर यही तेज़ी आज के दिन हम लोगों को यहाँ पे सेम केस होते वक्त भी पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस में देखने को नहीं मिली, क्योंकि इनके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये चार शब्द नहीं है, मतलब ये अपने मन के हिसाब से यहाँ पे प्राइस डिसाइड नहीं कर सकती। ये फर्स्ट इसका इंटरप्रिटेशन सामने यहाँ पे आ रहा है। आप सभी लोगों को पता है लॉ मतलब जो शब्दों का खेल होता है इंटरप्रिटेशन के ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड यहाँ पे करती है। सो एक मज़ेदार केस अभी हम लोग को यहाँ पे स्टडी करने के लिए यहाँ पे मिल रहा है। सो अभी यही देखना है कि आगे यहाँ पे इसका आउटकम क्या होता है। बट मैं आप लोगों को पहले ही यहाँ पे बता देना चाहूँगा कि यहाँ पे Barbeque and LIC housing finance यहाँ पे पतली गली से निकल सकते हैं इन चार शब्दों के कारण जो कि आर्टिकल में यहाँ पे लिखे हुए हैं, पर पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस यहाँ पे अटक सकता है।
एक चीज़ मैं कल के वीडियो में भी बताया था, आज भी बता रहा हूँ कि यहाँ पे अगर आप लोगों को ये लगता है कि ये कंपनी इसके चलते डूब जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हर कोई यहाँ पे थोड़ा सा पैसा ज़्यादा कमाने की कोशिश करता है। आप लोगों ने ओ एफ एस नहीं दिखा है, ओ एफ एस कब आता है? ऐसे सडनली प्राइस भागता है एंड उसके बाद ओ एफ एस लेके आते हैं और वो गिरा देते हैं, वो भी गलत बात है। बट कितने सारे कंपनीज में ये चीज़ें चलती रहती है। तो ये एक नॉर्मल हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं तो गलत चीज़, बट अगर देखा जाए तो ऐसी भी कोई चीज़ नहीं कि सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। ये ह-, मतलब हम कह सकते हैं नॉर्मली हर किसी कंपनी में ऐसी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती है कि ज़्यादा पैसा हर कोई यहाँ पे जुटाने की कोशिश करता ही है। सो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे इन चार शब्दों के कारण ये दो कंपनीज बच सकती है। अभी तक फाइनल कोई डिसीजन नहीं है, मैं सिर्फ आप लोगों को ये सिखाने के लिए बता रहा हूँ। यूजुअली रिटेल इन्वेस्टर को ये चीज़ों में कोई इंटरेस्ट नहीं रहता है, बट स्टिल जिनको है वो ज़रूर यहाँ पे अपने आप को अपडेट रखने के लिए कर सकते हैं। But P N B housing finance में वो चीज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा रिपीटेशन हो चुका है, मुझे पता है। तो ये एक पॉइंट सिर्फ आप लोगों को पता होना चाहिए, इसके लिए कवर किया है। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट कंपनी की ओर। यहाँ पे उससे पहले भी आप लोगों को अभी जैसे मैंने आप लोगों को ये न्यूज़ दिखाई थी, आप लोग देख सकते हैं कल के दिन का भी ये न्यूज़ है। सेबी की सख्ती है L I C housing and Barbeque Nation की और प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट की जांच होगी। सो ये जांच में ये चार शब्द इनको यहाँ पे बचा सकते हैं। अभी देख लेते हैं आगे कहानी में ट्विस्ट क्या आती है। सो अभी आ जाते हैं ITC के ओर। यस, ITC आप सब लोगों को पता है एक ही रेंज में हम लोग को देखने को मिलता है बार बार। यहाँ पे मार्केट सोलह हज़ार तक भी आ चुका है, बट ये दो सौ का रेंज मतलब वो लेवल अभी तक यहाँ पे छोड़ ही नहीं रहा है। सो, यहाँ पे उस चीज़ की यहाँ पे बात नहीं होने वाली है कि कब भागेगा, कब तक ये गिरेगा। आज की कहानी थोड़ी सी अलग है। जैसे मैंने कहा कि केस से रिलेटेड ही मामला है एंड यहाँ पे केस किससे रिलेटेड है, तो दोस्तों ITC ने यहाँ पे सौ करोड़ का डिफामेशन का यहाँ पे लॉ सूट यहाँ पे फाइल कर दिया है against the portfolio manager and blogger Manu Rishi Gupta and the two senior officials of financial blog site Fin Medium. So ITC ने सौ करोड़ का यहाँ पे मानहानि का, डिफेमेशन मतलब मानहानि का केस यहाँ पे फाइल किया है। सो, ऐसा क्या हो गया कि ITC को सौ करोड़ का मानहानि का केस, मानहानि मतलब उनके कंपनी के इमेज को धक्का लग सकता है, ऐसी कुछ तो चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। ये एक ओवरव्यू से समझ में आ रहा है कि कुछ तो ब्लॉग में ऐसा लिखा होगा, ये हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक्चुअल में क्या है पढ़ लेते हैं यहाँ पे, तो आप लोग देख सकते हो। गुप्ता कौन है ये, CEO of a SEBI registered investment advisory firm M R G Capital Partner had written a blog post, okay, and उसका टाइटल उन्होंने दिया है। टाइटल देख सकते हैं, मैजिक इल्यूजन और just trickery the story of ITC. So ये कुछ चीज़ें उन्होंने यहाँ पे मतलब ऐसा उसको टाइटल दिया, ऑब्वियसली उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें लिखी होंगी, एक ब्लॉग है मतलब, एंड उस ब्लॉग का अगर हम लोग एक ओवरव्यू की बात करें जो यहाँ पे लिखा है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, criticising the Kolkata headquarter company's business decisions alleging the irregularities by the management and the board of director. मतलब उस ब्लॉग में इस तरीके से चीज़ें लिखी गई है कि ITC शायद से इसीलिए नहीं चल रहा है क्योंकि मैनेजमेंट प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है। इर्रेगुलरिटीज़ मतलब हम कह सकते हैं मतलब, अ, फ्रॉड जैसी चीज़ें भी आप लोग बोल सकते हैं, ऐसा आरोप लगाया है इनडायरेक्टली किसके ऊपर, ITC के management and board of director के ऊपर। एंड इसीलिए यहाँ पे ITC ने हंड्रेड करोड़ का मानहानि का केस यहाँ पे दर्ज किया है। और भी कुछ लिखा हुआ है वो भी हम लोग देख लेते हैं।
सो दोस्तों, ये जो पिटीशन फाइल किया है ITC ने, राइट, आप देख सकते हैं किसके या मतलब किसके पास किया, तो कोलकाता हाई कोर्ट की अगर हम लोग बात करें वहाँ पे पिटीशन फाइल किया है। एंड ITC सेड, अगेन मैं नहीं बोल रहा हूँ, क्या उन्होंने कहा है, दैट द गुप्तास पोस्ट, जो ब्लॉग की अगर हम लोग बात करें, suggested among other things that the company's board of director, मतलब ITC के board of director and the management routinely in-, indulge in the insider trading. The company has been misleading the shareholders that the board had been taking senseless business decision and that the company has been fudging its books of account. So ये बहुत ही बड़ा आरोप है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं ब्लॉग में, मतलब आप कह सकते हो कि ये जो चीज़ें लिखी हुई है साफ-साफ आरोप किया हुआ है कि ITC का शेयर इसीलिए नहीं भाग रहा है क्योंकि उनके मैनेजमेंट ये ऐसी इस तरीके की चीज़ें कर रही है, ये आरोप उन-, मतलब उन्होंने ये ब्लॉग में सारी चीज़ें लिखी हुई है। सो ITC ने इसके अगेंस्ट ही यहाँ पे केस किया है 100 करोड़ का मानहानि का, क्योंकि अगर ऐसे आरोप लगेंगे तो ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं एक इमेज ज़रूर यहाँ पे डाउन होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ITC ने भी बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है, आ, आर्टिकल के ही चलते मैनेजमेंट के ऊपर भी ऐसे बहुत सारे आरोप लगाए गए हैं जो कि बिल्कुल भी अच्छे यहाँ पे है नहीं, इमेज को इनके डाउन यहाँ पे कर सकते हैं एंड इसलिए उन्होंने ये फैसला यहाँ पे लिया हुआ है। दोस्तों उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो पिटीशन में ही मेंशन किया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, मैं सिर्फ पढ़कर आप लोगों को बता रहा हूँ कि यहाँ पे इसके पहले भी जो पोस्ट अभी गुप्ता के ऊपर जो केस की यहाँ पे बात हो रही है, उन्होंने इसके पहले भी एक और सिमिलर पोस्ट ऐसा ही लिखा था, मतलब ब्लॉग लिखा था एंड उसका टाइटल था, आप देख सकते हैं, 10 blunders one arrogant company million of a shareholders suffering. But company उसने उस टाइम यहाँ पे इग्नोर कर दिया पोस्ट को, just treating as an single errant instance करके। पर अगर ये वापस यहाँ पे लिख दिया एंड इस वक्त भी जो चीज़ें हैं वो ITC को एंड उनके मैनेजमेंट को डायरेक्टली टारगेट करते, इसलिए यहाँ पे ITC ने ये कदम फिलहाल यहाँ पे उठाया हुआ है। सो दोस्तों आखिरी पैराग्राफ में यहाँ पे ITC ने लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं ITC सेड that कि ये जो सारी चीज़ें यहाँ पे गुप्ता जी ने यहाँ पे जो पोस्ट में लिखी हुई है उनका उद्देश्य यही है, meant to damage the reputation of the company and the credibility of the management. So इसीलिए यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि ITC ने यहाँ पे प्लेट किया है कि that the court conduct an inquiry यहाँ पे कर लेंगे एंड जो भी लॉस एंड डैमेज यहाँ पे वो सफ़र करेंगे, मतलब कंपनी यहाँ पे अगर हम लोग बात करें just because of this post, so इससे रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो वो जिन्होंने भी पोस्ट लिखी है वो यहाँ पे पेबल रहने वाले हैं। सो 100 करोड़ का ये मानहानि का केस भी देखने को मिल रहा है। अभी इसका भी आउटकम क्या आएगा वो भी हम लोग को यहाँ पे देखने को एंड सीखने को मिलने वाला है। सो डेफिनेटली यहाँ पे ये जो आज के दिन के जो कुछ केसेस हम लोग को देखने को मिले, इसके चलते ये स्टॉक्स हम लोग को फोकस में रहते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। पहले जो 3 स्टॉक्स हम लोग को देखने को मिले उनके ऊपर जाँच के आदेश है। जो नेक्स्ट स्टॉक ITC की बात करें, इन्होंने दूसरों के ऊपर यहाँ पे केस किया है क्योंकि इनके ऊपर बहुत सारे यहाँ पे इल्ज़ाम लगाए गए हैं जो कि उनके मुताबिक बहुत ही गलत है। सो ये अपडेट आप लोगों को पता होना चाहिए, तो इससे रिलेटेड ये वीडियो था। अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।